हेलो गाइस, स्वागत है आपका mix karan gaming की और एक नई वीडियो में। और आज हम लोग करने वाले हैं falco pet का एबिलिटी टेस्ट। जो आपको पता है नया पेट आया है एक बर्ड पेट। तो गाइस अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ऐसे ही प्यारे प्यारे कमेंट्स करते रहिएगा, क्योंकि ये हमें आगे की वीडियो बनाने के लिए बहुत मोटिवेट करते हैं। तो पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस पेट की एबिलिटी है स्काईलाइन स्प्रे, यानी कि ये हमें लैंडिंग जल्दी करवाएगा। तो मेरा है अभी फाइव लेवल पे, लेकिन मैक्स लेवल कर दीजिएगा तो ये फोर्टी फाइव परसेंट जल्दी लैंडिंग करवाएगा। तो चलिए अब हम करते हैं इसकी एबिलिटी टेस्ट। तो यहाँ हम आ चुके हैं अपनी लॉबी में और पहले हम अपने पेट को इक्विप कर लेते हैं। और ये आया क्यों नहीं अभी तक, कि फिर से इक्विप करते हैं गाइस, रुकिए कहाँ चला गया ये भाई साहब, वो आ गया। तो चलिए गाइस चलते हैं मैच में और करते हैं एबिलिटी टेस्ट। तो आप लोग टाइमर पे अपनी आंखें ज़रूर रखिएगा गाइस। तो हम falco के साथ जंप कर रहे हैं और स्टार्टिंग टाइम है हमारा 255। तो अगर आप स्लो करके देखिएगा तो आपको पता चल जाएगा कि 255 पे हमने जंप किया था। और अभी हम जंप कर रहे हैं रिफ-, रिफाइनरी और बेफ्रंट के बीच के एरिया में। तो यहाँ देखेंगे कि falco के साथ जंप करने पर हम कितने सेकंड्स में नीचे आ जाते हैं। तो यहाँ हम नीचे पहुँच ही गए हैं और यहाँ हम 226 में नीचे आ गए। 29 सेकंड्स का टाइम लगा हमको गाइस। तो अब हम करेंगे, इसके बाद हम करेंगे विदाउट falco के साथ जंप। तो देखेंगे कि बिना falco के साथ कितने सेकंड्स का टाइम लगता है अपने कैरेक्टर को नीचे उतरने में। तो गाइस ये रिमनिम विलेज वाला ट्रेज़र हंट था जिसे मैं डालना भूल गया था, तो इसलिए मैंने उसे इसमें ऐड कर दिया। तो चलिए अब हम चलते हैं विदाउट falco के साथ जंप करेंगे। और यहाँ मैंने अनइक्विप कर लिया है falco। तो फिर से गाइस अपनी आंखें टाइमर पे रखिएगा। तो यहाँ हम आ चुके हैं अपने गेम में और विदाउट falco के साथ हमने 254 पे जंप लगाई है। और हम फिर से उसी एरिया में जंप लगाएंगे जहां हमने पहले जंप लगाई थी। तो यहाँ हम अभी आधा रास्ता पार कर चुके हैं हवा में और बस पहुँचने ही वाले हैं। यही एरिया में हमने जंप लगाई थी पहले वाले जंप में भी गाइस। तो यहाँ कितना टाइम लगता है ये अब देखते हैं। तो यहाँ हमें लगा है 223। तो गाइस बिना फैल्को के साथ हमने जंप लगाई और हमें 31 सेकंड्स का टाइम लगा। तो हम हम दोनों को कंपेयर करके देखते हैं और देखते हैं कि कितना हमें डिफरेंस देखने को मिलता है। तो फैल्को के साथ हमें लगा 29 सेकंड्स का टाइम और विदाउट फैल्को के साथ 31 सेकंड, तो दो सेकंड का डिफरेंस हमें देखने को मिला गाइस। तो ये था हमारा ability test of pet Falco. तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना गाइस, और ऐसे ही गेमिंग कंटेंट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Until then good bye.